ओके तो यार आज उके एक इन्य वीडियो के साथ वापीस एंडर ये वली वीडियो में जित्ते भी पैराशूट आप उतरते हुए देख रहे हो उन मेंसे 90% बंदों को तो मैं मार देता हूँ लेकिन एक बंदा यहां पर ऐसा था जो कि भाई एक बहुत ही सेकरट जगा पर चुपा हुआ था एंड वो जगह आपने कभी नहीं देखे होगी फिलाल यहां पर में उतरा और मेरेको लाखी लिए यहां पर गंदवन सब कुछ मिल जाते है तो मैं आप वेट नहीं किया मैं सामने वाले गरवालों पर बंदों पर पुश कर दिया क्योंकि मेरेको पता थ अहते हैं इंसे अब वापस वह कूदा था लेकिन आई ति को उसी कोदाने के लिए जातो मैं जातो इस पीटीमउर को मारने यहां चेज़्क कर दिया कैसे के ह्या फिर ईथा, दू था अब यहां पर इस बंदी को फिनीश कर दिया और इसको भी करता हूं क्योंकि गिए गया उसके बाइठ के नुञा में चलता अब यहां पर यहां पर दू बंदो की रहते बिल्कुल दुनो चथ के उपर रहे थे तो दूसरी वाली साड चर्च के दूसरी साड जो वहां पर फाइट हो रही थी और देखो सामने बंब ब्लास्ट हुआ एक बंदा वहां पर जो है मारा भी जाता है यादि कि एक टीम एक सिंगल बंदे के उपर पुष कर रही थी उसको नेट से उड़ा दिया कि वह मेरे उपर पुष करें अपने टीमिट का बदला ले बट क्योंकि मैंदे फिनिश कर दिया था तो भाई उसके लिए हर एक चीज बोड़ी मुश्किल हो रही थी और इसको कहते है सोने पर सुआगा वो वेट कर रहा कर रहा और करते ही रहा गया बाई मतलब और ये बंद तो मैंने सोच यार आगे जाना तो काफी मुश्किल रहेगा क्रोस करूंगा तो ये ना होगा मेरे को पेल दें तो मैंने तीन नेट कर दिया आइ मिन तीन स्मोक कर दिया बैक टू बैक सो ये स्मोक इस परकार से देखिए मेरे को जो है ये पूरी की पूरी स्टक को कवर दे इस बंद को तोनाध फिनिश कर दिया और इसको टीब तानाव उन्हें ऑपटा जो की जहां पर मैंने फाइट होते हैं बंदू कि दीकिती तो मैं इस धू बंदापने अपने को बंद करता हैं कि जो बंदा है वह शायद सामने वह वाले गर पे रहसता है मैंने मार्क टू लोकेशन दे दिया क्योंकि ये रेंडम बंदा था मेरी बात तो सुन नी रहा था तो मैंने बोला आगे मत जाना मैं काम करता हूं पीछे से बगी लेकर आता हूं और बगी लेकर जैसे आओगा ना तो फिर आपन बगी से पुश करेंगे और यही उसको मैंने अखरी वर्ट का दे जैसे मैं बगी की साइड गया भाई कोई बंदा यहां पर कैसे लेट सकता मतलब कोई क्यों एक्सपेक्ट करेगा कि वहां पर आएगा मतलब जस्ट फॉर उस बगी के लिए तो उस बंदे ने अच्छा दिमाग लाए कि भाई कोई नो कोई जो भी बच इस बंदे के लिए यह बहुत ही बड़िया चीज थी फिलाल यहां पर नया मैच लगाया और यह पूरा सर्वाइवल मैच था ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ जश्ट यहां पर देखो अब यहांब मेरे रिलोड आगया था तो है क declaring टीम में ने ले लिया और एक क्यमेर को वह अनया स्टार्ट कर देते हैं शुरू अत्करी यहां पे दो की लोगे थे अब यहां पे जो है सामने एक पूरी चार बंदों की टीम थी और तुम्हार बाइच देखो कैसे क्लच करता हूं आपे फिलल मैं जैसे आगे गया तो मैं तब चला की बाइच नीचे रूखे दो को लगाया और इनको फिनिश करने के बिट्राइ काता हूं लेकिन तब फी तीसर कूच जाता है तीसर अभी गया और इसी के साथ चोथ भी मारा जाता तो ये कलेच आपको कैसा लगा है यार कमेंड में जरूर बताना लेकिन फिलार यहां पर एक बंदा होता टावर के उपर उसको भी लुड काया है यहां पर यहां पर पांच बंदों को बैक बैक मारा लेकिन उस बंदों को फिनिश करना जरूरी था क्योंकि अगर उसको फिनिश नहीं करते ना तो दूसरे साथ उसको टीमेट चड़ के रिवाइब करते था आपन जल्दी जल्दी में चड़े इसको पर आपने आउट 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 कुछ नहीं देगा और फिनिश करते इसको सिधा अब यहां पर इनिश करते लेकिन उसके टीमेट थे ना वह दीख गया था नीचे से क्योंकि वहां से उसको पता लग गया था अब उसको फिनिश करते था लेकिन यार नीचे से ऊपर की साइड एंगल काफी बढ़िया मिलता है उस बंदेगों तो उसने इसली डेमज कर दे तो यहां पर रहना हमारे लिए काफी मुश्किल था आपन नीचे आ गए लेकिन मेरे टीमेट जो पीछे रह जाता है और अब अब यहां पर बचाना था कुछ भी करके मैं पेड की पीछा यहां से थोड़ा बहुत फायर दिया अपने टीमेट के लिए लेकिन इतना कुछ बंद नीबाया तो मैंने इसको रिवाइव किया मैंने ठीक है एक काम करेंगे बन यहां से पूरा फ्लाइंग करेंगे पीछे वाली साइड से गुंद की जाएंगे इन बंदों को मारने के लिए तो मार पाएंगे कि नहीं वह आप बताओ कमेर सेक्ष्टन में पॉस करके वीडियो को फिलाल यहां पे अपने वो बंदे दिखते है तीन बंदे होते है वह दो मिरे को दिख दिख दिया थे और उन्होंन उस बंदे को फिलाल बाकी की बच्चों वे दो बंदे वे थे वहां पे अब मैं यह तोड़ीशा वेट कर रहा था कि कब वो बंदे जो यह कुछ गल्ती करें वह तो कुछ कर नहीं रहतो तो मैंने सोचा मैं फ्लैंग करता हूँ उन्हें भी फ्लैंग करना स्टार्ट कर दिया मैंने टीमिट को अपने पास बूला रिया और यहां पर देखा आप क्या होता मेरे बास साथ ग्रिनेट थे भाई और मैंने बोला यार कभी तो इसका फाइदा उठाऊंगा बैर साथ दे पी लेके बारे उसको मरना ही होता है जाते तर बार सो यहां पर जो काफी से लिए लिए टीम को अपने समाप्त किया लेकिन यहां तक सब कुछ सही था मतलब अपन जो है डॉमिनेट कर रहे थे मिलिट्यू बेस के तब यह गाड़ी दिखते मेरे को वह देखो गाड़ी सब्सक्राइब कर देखो काड़ी है यूएस और वहां पर जो और भी बंदे से लिए सो अपने यहां पर क्या किया अपने सोचा कि आपन पीछे से ब्लोक करते है और तभी एक बंदा दिखते है इनका जिसको कि हम लगया तो फिनिश भी कर देंगे ताकि वह इसको बचाने ना आपाई जैसे इसको फिनिश किया तो जो सामने पन जिनकी एक्स्पर कर रहे थे वो नहीं आते लेकिन पीछे से गाड़ी जरूर आती है और देखो कैसे बहरते इसको अब दोखे जैसे दैसे इस बंदे को मारा तो मेरे टीमेड ने का कि अभी ब्रिशपर कोई भी निया क्योंकि मेरे टीमेड आपन में जा रहा है कोई इसको फायर नहीं कर रहा और वाके में हो सभी बहवी कर रहा था एक हीसाप सुछ जैसे वह लूटने लग गया तो मैंने उपर नौक एंड फिनिश दोनों कर दिया अब जो नीचे कूदा था वो ज्यादा से जाता कहां जाएगा पानी मिचाएगा फिर पीछे से निकलाएगा फिर हमको मारेगा सो हम उसको उपर आने क्यों दें मैं यहां पर टीपी भी ले रहा था और इतनी तेर में एक और गाड़ी आया यहां पर यह वहली टीम को भी आपने निप्टा दिया लेकिन तभी मेरे को पानी में तैरनी के वाज आती है मैं समझ ज़िया था वो जो बंदा कूदा है यह वही बंदा है उसको उपर तो आने नी देंगे सो मैं गाड़ी लेकि नीचे ही चला गया और यहां पर मेरा टीमेट भी था वो पहले ही नीचे कूद गया था सो मैंने बोला यार एक काम करते हैं मैं थोड़ा सा ओपन में बेट बंदा हूँ अब यहां पर ना अपना जो सीन बने रहा था वो ता सरफ कुछ बंदे बज़वे थे जो कि ब्रिच के शायद उस साइड थे क्योंकि वहीं सदी सब आ रहे थे क्योंकि मिलिटरी बेस तो हम लोगों ने खाली किया था और एक बंदा और दिखता मेरे को मैंने सोचा यार ए ब्रिच ब्लोग करेंगे एक तम पुरानी तरीके से जैसे के बंद करती थे तो अपन लोगों ने यहां पर कावी इच्छे से ब्रिच ब्रिच ब्लोग कर दिया लेकिन कोई भी नहीं आया क्योंकि आ इधिंक वह वाले जो बंदे बचे वे जित्ते भी थे वो सारे पानी से अब यहां पर देखो कैसे इस बंदे को चला के मारते हैं यहां पर पहले तो नीचे नहीं आया तो मैंने हर जगह से नेट बेकिनी स्टार्ट कर दिया एक इधर हर जगह मतलब हर जगह और यहां इसी के साथ होता है एक इजी चिंक इनलर किया थ हो भी मैंने जो एक गृणिट के साथ है आज वालया भी ग्रिंट के साथ है थोड़ा सा कोई इंसीडेन टाइप गया है लेकिन आपको यह वाल वीडियो जो है बड़िया लगी आगर तो आपको बड़िया लगी तो बताओ मेरे कोкимиटे सेक्शन में आपको फेलियोट मोमेंट कौन fps कौन सा था इसके लफे अगर आपने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भई क्या कर रहाओ ? सब्सक्राइब बटन रहे तो अगर आपको आपको सबस्क्राइब अभी तक आपने नहीं किया वीडियो demostि सब्सक्राइब probetter ना Doo करे मैं भूगो जी सब्सकाइब अपने न covenant कौइटका मौच हूं ऑने फॉलो कर लिना है और बाके में मिल तब कुछ सुगन देख स्टुडियो में तब तक लिए टेक क्या रेंड बाई